A and B together can complete a piece of work in twenty days. मतलब कि ए और बी जब किसी काम को कंप्लीट करते हैं तो वो ट्वेंटी डेज लेते हैं उस काम को कंप्लीट करने में। फिर उन्होंने कहा they start together but after four days A left. Okay, इसका मतलब ए ने जो है, उन दोनों ने क्या किया, ए और बी ने चार दिन तक काम किया और चार दिन बाद ना ए ने काम छोड़ दिया। इसका मतलब क्या है कि अगर मैं पूरा काम इन दोनों से कराऊं, यानी ए और बी से, तो वो एक दिन में कितना यूनिट काम करेंगे, वन बाई ट्वेंटी, यानी कि वन बाई ट्वेंटी यूनिट जो वर्क है वो क्या है, ए और बी का दोनों का सात का एक दिन का। तो इन दोनों ने कितने दिन तक काम किया, चार दिन तक काम किया, तो चार पंजे बीस, यानी कि एक बटे पाँच यूनिट काम जो है इन दोनों ने साथ में कर लिया। तो टोटल काम मैंने वन माना था, वन में से माइनस करूंगा तो मेरे पास फोर बाय फाइव मेरे पास रिमेनिंग वर्क बचेगा। और उसने कहा है कि जो रिमेनिंग जो वर्क है वो कंप्लीट होता है ट्वेंटी फोर डेज में, किसके द्वारा, बी द्वारा, क्योंकि बी बचा होगा। तो ये रिमेनिंग काम कंप्लीट करता है, तो इसको मैं अगर ट्वेंटी फोर से डिवाइड करूंगा तो मेरा टोटल काम आ जाएगा, यानी कि छः, यानी कि एक बटे में थर्टी, यानी कि मैं इसे कह सकता हूँ कि भाई जो बी जो है अगर उससे पूरा काम कराया जाता है तो वो इस पूरे काम करने में थर्टी डेज लेता। इसका अगर मैं एलसीएम निकालूँ तो एलसीएम मेरे पास सिक्सटी आएगा, ये मेरे पास कितना यूनिट, थ्री यूनिट करेगा, और ये मेरे पास बी जो है वो टू यूनिट काम करेगा। अब इसने पूछा है how many days A complete the entire work. A से मुझे काम कराना है, कितना कराना है काम, काम तो मेरे पास टोटल सिक्सटी है, तो मुझे ए की एफिशिएंसी भी तो पता होनी चाहिए, बट यहाँ मुझे बी की एफिशिएंसी पता है कितनी है, टू, तो ए की कितनी होगी वन, क्योंकि इन दोनों ने मिलकर कितना यूनिट काम किया, थ्री यूनिट। तो अगर मैं इसे वन से डिवाइड करूँ तो सिक्सटी डेज में ए जो है अकेला काम करते हुए पूरा काम कर लेगा, यानी कि ऑप्शन जो है वो आपका डी यानी कि सिक्सटी होगा। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा।